सर शारली 777 कैसा एक्सपिरियंस था एंड मैं तो एक्सपिरियंस था कि साउथ के डिरेक्टर्स बेजवानों से भी एक्टिंग करवाना जानते हैं और यह बॉलीवुड की कुछ फैमिली जिन्होंने कभी आर्ट को प्रमोट नहीं किया आर्ट नहीं बेचा इनके पास बेच है और ऐसे से लोगों को इन्होंने में स्क्रीम मीडिया में जगा दी है जिने दी नहीं जानी चाहिए तो मैं तो यहीं कहूंगा कि बॉलीवुड एक पीशे बॉलीवुड मूवी आए थी इंटर्टेन्मेंट नाम की तो वह एक्दम वर्थ फुल नहीं थी आया तो बीव इसको तो फाइव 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 यहां देने चाहिए और मुझे अपने मेरे पैट की आद आ गए एक काफी अच्छा राए बसे क लाइन बुलोंगा कि अढोप्शन ही करना चीह डॉबस को और लब प्यार करना चीह ड़ग सको और बस इतने मैं कैसा रहे है पिल्ट बोट गए अल्टिमेट था था वहाद बहाद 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 च्छी है वाद पहाद अच्छी 10 my ultimate movie out of 55 stars thank you a wonderful experience I think five out of five definitely five out of five very nice concept very nice everyone should watch this movie yes even if anyone don't don't even love dogs after watching the movie he will definitely love the kind of emotion that has been projected with an animal and the human and one can really feel like another kind of human out there so yeah four point five yeah it was quite good movie I think the overall role that the dog played that kind of emotions he he was able to display on screen it was amazing I should watch this movie especially the older children 8 to 10 years will be very good and for everyone डिए मंसलंब एक तरीका से पूरी फैमिली मुवी है है आज कल ऐसी बहुत कम बनती हैं कि फैमिली से मैंते रचीज़ बिलकुल बिलकुल आज कल हम एक चीज नहीं समझ पाते हैं कि इमोशनेली अपने अपको एक्सप्रेस करना या किसी की इमोशन समझना तो वो इस मुवी में बहुत अच्छे से दर्शाया गया है आंक भी नम होती है बिल्कुल बिल्कुल